खरगुन चिले के भगवानपुरा तहसिल के सुदूर अचल में बसे गिराम रजगांगली के लिम्फ लाया के ग्रामिडों का 5 साल पहले लगे बिजली पोल पर बिजली आने का इंतजार खतम होते नजन नहीं आ रहा है 5 साल पहले लगे पोलों पर बिजली आने के इंतजार में ग्रामिड आयदीन प्रसासनिक अधिकारी के चकर काट रहे हैं मंगलवार को फिर इन पोलों पर बिजली आने की आस में कलेक्टर और अधिक्षन यंद्री कारले पहुचे ग्रामिल, लाल सिंग, मुकेस, किलास, गज़ा आदी ने बताया कि लिम फलिया में अनुसुचित जाती, जन जाती के 50 परिवार निवारस्त हैं यह 5 साल पहले यहने वर्ष 2018 में विहुद पोल लगाए गए थे जिसमें उन्हें उमीद बंदी थी कि अब उनके गाउं में घर में भी उजाला आएगा लेकिन पोल लगने के बाद मानो भी हुद विभाग इस गाउं को भूल गया ना तो ट्रांस फामल लगे ना तार डली गाउं अभी भी अंदरकार में डुबा है रात में जहेरी ले जानवरों को खत्रा वन राते रहता है कई बाल लोगों की जान तक चा चुकी है बच्चे पड़ाई तक नहीं कर पाते ग्रामिडों की मांग है की उनके गाउं में भी 24 घंटे विजली के वेवस्था की जाए अभी का फोल चा पांच साल से खड़ करते हो के वहां पर लाइट चालू नहीं कर रहे हैं समस्थ्या का रही है लाइट नहीं दे रहे हैं इन लोगों नहीं बिजली भाख वाले नहीं काई बार तो उनको बोल दिया कि बिजली चालू करो बिजली चालू करो तो बोले कि आ क्या मांग करते हैं आप हम सरकार से यह मांग करते की हमारे आप डिजली चालू है और हमारा जिश उकी रहे इतना परिवार का लोग रहे से हैं सुबारम डावर राजगांग निसा है क्या है पांच साल हो गया फूल खड़े कर रहे हुए और लाइटे चालू निकर इन लोपने तार निखेचवाई ट्रास्पर नि लगवाई वहां पे बहुत ड़ लगता है साफ बिच्छू निखरता है दो एक वो साफ ड़स लिया जो क्या है कि वहां पांस साल लोग प्शाथ है कप्से हैं फच्छाथ घर के बिली कप्से नहीं गाव में लाइन है अब एछ गंटा के लाइन है कवा पांस साल है क्या है बिचले हैं नी शुरू से निय है खरबन से अबरार पठान की रिपोट वोईजफ एंपी की मुहीम बेजुबान पक्षु के लिए दान करे सकोरे या फिर अपने मकान के छट पर रखें सकोरे भीशन गर्मी में सुने इनकी फर्याद